राम राम जी सबको, आपका दिन मंगलमय हो। मैं ईश्वर से कामना करती हूँ आप हमेशा खुश और स्वस्थ रहें। आज हम बात करेंगे नाक बंद होने पर क्या करें। नाक बंद जैसे अब ये मौसम है सर्दी का, या कुछ एक लोग जब अनुलोम विलोम करते हैं तो बोलते हैं जी नाक बंद हो जाता है, कर नहीं पाते लगातार, तो उसमें क्या करें? तो आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही पुराना नुस्खा है, दादी नानी अपनाया करते थे। सरसों का तेल ले लें हथेली में दो तीन बूंद और नाक में थोड़ा थोड़ा लगाएँ और सांस लें लंबी गहरी आराम से, तो उससे तुरंत ही नाक बंद ठीक हो जाएगा और आपको दोबारा दिक्कत भी नहीं होगी। लेकिन ये रोज करना है और साथ में इसका एक लाभ और उठाएँ, जैसे सर्दी का मौसम है, जब सरसों का तेल हथेली पे ले ही लिया तो नाभि में भी लगा लें किसी भी वक्त, तो इससे क्या है, होठ नहीं फटेंगे, चेहरे पर निखार रहेगा और नसनाड़ियां जो हैं वो ताकतवर रहेंगी। कहा जाता है, वैसे तो साइंटिफिकली भी प्रूव हो चुका है कि हमारे शरीर की जो ज़्यादातर नसें नाभि में ज्वाइंट हुई होती है आके, तो आप ये करें। और खाने के लिए भी एक बहुत अच्छी चीज़ बना लें, जैसे सर्दी का मौसम है, आपने बादाम लेना है ढाई सौ ग्राम, उसमें सौ ग्राम सौंफ डाल लें, चाहें तो बराबर डाल लें क्योंकि अब सर्दी है तो सौंफ सौ ही ग्राम डालें, और थोड़ी बहुत बीस एक ग्राम काली मिर्च डाल ली, मीठा हो इतनी सौ दो सौ ग्राम शिटा मिश्री डाल ली, पाउडर बना लें, शाम को एक चम्मच दूध से ले लें। तो ये आंखों के लिए भी बहुत अच्छा है और जो हल्का फुल्का कफ नाक में बढ़ रहा है उसके लिए भी बहुत अच्छा है। वैसे यदि आपको पूरा पता है कि नजला है, यहाँ पे स्वेलिंग है, कफ बढ़ा हुआ है, तो नजले में जो कल दवा बताई थी वो जरूर से लें, उसका बहुत अच्छा इसमें लाभ है। यदि नजला नहीं है, वैसे ही नॉर्मल नाक बंद रह रहा है तो ये आप ले सकते हैं। एक हल्दी वाला दूध पीना स्टार्ट कर दें, एक दो महीने तीन महीने सर्दी है लगातार भी पी सकते हैं। ज़्यादा हल्दी ना डालें, चौथाई चम्मच डाल ली, आधा चम्मच तक डाल ली, कोई नुकसान नहीं करती और बहुत अच्छी है और बहुत फायदे हैं इसके। और शहद वाला पानी पी लिया, अब सर्दी है तो उसमें नींबू डाल के या गर्म पानी ना पिए, क्योंकि बहुत गर्म पानी में शहद हार्ट के लिए नुकसानदेह हो सकता है। जिनका ब्लड प्रेशर बढ़ता है, शरीर में एकदम से ये गर्मी पैदा करता है, उतना गर्म पानी ना पिए शहद वाला, नॉर्मल पानी आप गर्म पी सकते हैं। और ये सब चीजें करेंगे ना आप तो आपको एक अलग ही लाभ मिलेगा। हाँ, और यदि आपको वैसे ही नॉर्मल रात को नाक बंद और हो रहा है, सरसों के तेल से यदि आराम नहीं आ रहा, पहली बात तो इसका हंड्रेड परसेंट है आपको मिलेगा, नहीं तो आप गाय के दो चम्मच घी में थोड़े लौंग गर्म करके और वो गरम गरम यहाँ पे फेफड़ों पे, आगे छाती पे, कमर पे, पैरों के तलवे पे उसकी शाम को मसाज करें, जैसे विक्स की करते हैं। विक्स को छोड़ें, उसका नुकसान बहुत है शरीर के लिए। कुछ एक देशों में बैन है, तो जो चीजें बैन की जाती है मूर्खता के साथ नहीं की जाती, साइंटिफिकली प्रूव होता है कि वो शरीर में खराब कर रही है तो ही उन्हें बैन किया जाता है। तो आप उनको छोड़ें, ये चीजें अपनाएं, बहुत ही फायदा है, कोई जीरो परसेंट नुकसान है इनका, कोई भी नुकसान नहीं है, तो आप कर सकते हैं।
उम्मीद करती हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।